रतनपुर नामक एक छोटे से गांव में रामकिशन नाम का एक किसान रहता था। उसके दो बेटे थे, रोशन और सूरज। रामकिशन काफी बूढ़ा हो चुका था और वो अक्सर बीमार रहता था। एक दिन वो अपने दोनों बेटों को अपने पास बुलाता है।
अरे मेरे बेटो, देखो मुझे लगता है कि मेरा अंतिम समय आ गया है। तुम दोनों भाइयों में आपस में कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, इसलिए मैं पहले से ही तुम लोगों का बंटवारा कर रहा हूँ। हमारे पास जितनी भी जमीन है वो आधा आधा हिस्सा तुम दोनों का है।
पिताजी, मैं आपका बड़ा बेटा हूँ, इसलिए मुझे जिस जमीन पर ट्यूबवेल लगी है वही वाली जमीन दे दीजिए।
मैंने तो सोचा था तू बड़ा भाई है, इसलिए वो वाली जमीन तू अपने छोटे भाई को देना चाहेगा।
पिताजी, आप जल्दी से अच्छे हो जाइए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। भैया को जो जमीन चाहिए वो ले सकते हैं।
ये सुनकर रोशन खुश हो जाता है। उसके पिताजी उन दोनों का बंटवारा कर आंखें बंद कर लेते हैं। उनके क्रियाकर्म के बाद।
देख भैया, लड़ाई झगड़े की तो कोई बात अब रही नहीं। पिताजी ने अपने जीते जी हम दोनों का बंटवारा कर दिया था, है ना? अब तू अपना घर देख और मैं अपना घर देखता हूँ, ठीक है?
आप मेरे बड़े भाई हो, जो आपको ठीक लगे।
कुछ दिन में दोनों भाई अपने घरों के साथ अपनी जमीनों को लेकर अलग हो जाते हैं। आप तो किसी बात का विरोध ही नहीं करते। जो भी पिताजी ने दिया चुपचाप ले लिया और जो भाई ने कहा वो भी चुपचाप मान लिया।
तुम्हें पता है हम अपनी किस्मत से नहीं लड़ सकते। जो मेरी किस्मत में है वो मुझे मिल जाएगा। मुझे पता है मुझे अपने खेतों पर मेहनत करनी है। जो भगवान देगा मैं उसे चुपचाप ले लूंगा।
लेकिन आपने नुकसान का सौदा किया है। देखो भैया ने कितनी चालाकी से ट्यूबवेल वाली जगह अपने लिए ले ली। अब हमें दूसरों से पानी मांगकर अपने खेतों में लगाना पड़ेगा।
देखता हूँ, कोशिश करूंगा मैं भी अपने खेतों में ट्यूबवेल लगवा लूं।
सूरज की पत्नी को उसका फैसला बिल्कुल भी सही नहीं लग रहा था और उधर रोशन के घर पर, ये आपने बहुत अच्छा किया, ट्यूबवेल वाली जगह ले ली, वरना बेकार में लोगों से पानी मांगना पड़ता।
मैं तो पहले ही समझ गया था कि पिताजी सूरज से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, इसलिए उसे वो जमीन देंगे।
इसलिए मैंने पहले ही मांग ली। हाँ।
दोनों पति पत्नी खुश थे कि उन लोगों को सिर्फ अपने खेतों पर काम करना है, ट्यूबवेल की कोई चिंता नहीं। और उधर सूरज ने अपनी नई फसल की तैयारी शुरू कर दी। उसने कई लोगों से पानी मांगा, लेकिन किसी ने भी उसे खेतों में चलाने के लिए पानी नहीं दिया।
अरे भैया सूरज, मैं तुझे पानी तो दे दूं, लेकिन तू खुद सोच, तेरे पास इतना बड़ा खेत है, कई दिन मुझे अपने खेतों में पानी चलाने में ही लग जाएंगे। अगर तुझे पानी दूंगा तब तक मेरे खेतों में खड़ी फसल सूख जाएगी। तू अपने भाई रोशन से क्यों नहीं कहता रे? ठीक है भैया, आप अपना खेत देखो, रोशन भैया ने पानी दे दिया होगा अपने खेतों में, मैं उन्हीं से बात कर लेता हूँ।
सूरज अपने बड़े भाई रोशन के पास पानी मांगने के लिए जाता है।
अरे सूरज, तू दो चार दिन बाद आता तो मैं तुझे पानी दे देता, लेकिन भाई अभी तो मैंने अपने खेतों में पानी चलाया है और तुझे तो पता ही है इस गांव में लाइट कितनी देर के लिए आती है।
हाँ भैया, जानता हूँ, मुझे भी इसी बात की फिक्र हो रही है। खेतों में फसल लगा दी है, अगर पानी ना दिया तो मुझे बहुत नुकसान हो जाएगा।
देख भाई, दो दिन और रुक जा, मैं तुझे पानी दे दूंगा, पर पहले मैं अपने खेतों में पानी चलाऊंगा, ठीक है?
सूरज दुखी होकर वहां से चला जाता है। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो पानी का इंतजाम अपने खेतों में कैसे करे। वो उदास सा अपने घर की तरफ चल देता है। तभी रास्ते में उसे एक साधु महाराज मिलते हैं।
अलख निरंजन, अलख निरंजन, भगवान भोलेनाथ तेरा भला करेगा बेटा। साधु को भूख लगी है, थोड़ा भोजन करवा दो। महाराज, मेरा घर यहाँ से थोड़ी ही दूरी पर है, आप मेरे साथ चलिए।
भगवान तुम्हारी सब मनोकामना पूरी करेगा बच्चा।
ऐसा बोलकर वो साधु सूरज के साथ उसके घर जाता है। सूरज अपनी पत्नी से कहकर साधु महाराज के लिए भोजन तैयार करवाता है। भोजन करने के पश्चात साधु,
अरे बेटा, बहुत ही स्वादिष्ट भोजन बनाया था। भूखे को भोजन कराना पुण्य का काम होता है बच्चा। मांग, क्या मांगता है?
महाराज, आपने आशीर्वाद दे दिया, बस यही बहुत है।
बेटा, इस साधु से कुछ नहीं छुपा। तू नहीं बताएगा तो भी मुझे पता है कि तू अपने खेतों में पानी को लेकर बहुत चिंतित है। ये ले, इस कील को जिस जगह पर तू अपने खेत में लगाएगा वहीं से ही तेरे खेतों में पानी निकलना शुरू हो जाएगा। आलाद निरंजन, खुश रहो बच्चा।
सूरज और उसकी पत्नी साधु महाराज के पैर छूते हैं और साधु महाराज वहां से चले जाते हैं। सूरज उस बड़ी सी कील को हाथ में लेकर,
क्या सचमुच में ऐसा होगा? इस कील को जहाँ पर भी लगा दूँगा, वहीं से पानी निकल आएगा। अरे वाह!
अब इतने बुज़ुर्ग आदमी हमसे झूठ बोलकर तो नहीं गए होंगे। एक बार प्रयोग करने में क्या जाता है? सूरज अगले दिन उस कील को लेकर अपने खेतों में जाता है और एक जगह कोने पर उसे गाड़ देता है। जैसे ही कील ज़मीन के अंदर जाती है, सूरज हैरान हो जाता है। वहाँ पर अपने आप एक ट्यूबवेल आ जाती है। ये देखकर सूरज बहुत खुश होता है। वो अपने खेतों में पानी दे देता है और जब सारे खेतों में पानी भर जाता है तो वो ट्यूबवेल गायब हो जाती है और वो कील ज़मीन में नज़र आती है। सूरज उसे निकालकर अपने पास रख लेता है, तभी रोशन वहाँ आ जाता है।
क्या बात है सूरज, तेरे खेतों में तो पानी भरा हुआ है, तूने किससे पानी लिया? क्योंकि कल जब तू मेरे पास से गया तब से अब तक तो लाइट ही नहीं आई।
बस भैया, पास के किसान से मैंने पानी के लिए बोला, उसने मुझे पानी दे दिया।
अरे पर लाइट तो थी ही नहीं, अरे पानी कैसे चला भाई ये तो बता।
सूरज को कोई उपाय समझ नहीं आ रहा था। उसने झूठ बोल दिया कि उसके पास जनरेटर था और उसने मुझे पानी दे दिया। लेकिन रोशन को ये बात हजम नहीं हुई। उसने कई किसानों से पूछा, सबने मना कर दिया कि किसी ने भी सूरज को पानी नहीं दिया। घर आने पर।
देखो भाई, कोई बात तो है जो सूरज तुमने मुझसे छुपाई है। जब लाइट ही नहीं थी तो पानी कैसे भरा उसके खेतों में?
तो आपको पता कर कर आना चाहिए था, कहीं ऐसा तो नहीं है कि उनके हाथ में कोई जादुई चीज़ लग गई हो।
अरे भाई तेरा दिमाग भी ना ना जाने क्या क्या सोचती रहती है। अरे भाई जादू से पानी कैसे चल सकता है, है? जरूर कोई और बात है।
उधर सूरज बहुत खुश था। वो अपनी पत्नी को बताता है कि उसने जैसे ही कील को ज़मीन में गाड़ा, वहाँ पर एक जादुई ट्यूबवेल आ गई और उसने खेतों में पानी भर दिया। ये सब कुछ साधु महाराज की कृपा से हुआ है। मैं तो उन्हें दिल से धन्यवाद देती हूँ। मेरी बात सुनो, इसे बड़ा संभाल के रखना। इसी तरह पूरा एक महीना बीत जाता है। खेतों में फिर पानी की आवश्यकता पड़ती है। इस बार रोशन सूरज के ऊपर नज़र गाड़े हुए था।
इस बार मैं भी देखता हूँ कि सूरज कैसे अपने खेतों में पानी चलाता है। मैंने सब किसानों को मना कर दिया है, कोई भी सूरज को पानी नहीं देगा। हाँ।
एक दिन सुबह सुबह सूरज अपने खेतों में जाता है। रोशन उसे खेतों में जाता हुआ देखकर उसका पीछा करता है। रोशन देखता है कि सूरज इधर उधर देखता है और फिर अपनी जेब से कोई चीज निकालकर जमीन में लगा देता है। देखते ही देखते वहां पर एक ट्यूबवेल आ जाता है, जो बड़ी ही तेज धार के साथ पानी बाहर फेंक रहा था। कुछ ही मिनटों में सूरज का पूरा खेत पानी से भर जाता है। ये सब रोशन अपनी आंखें मल मल कर बार बार देख रहा था।
इसका मतलब सूरज के पास में सचमुच कोई जादुई चीज है जिससे पानी निकला और उसका खेत पानी से भर गया। इसके लिए तो उसे लाइट की भी जरूरत नहीं पड़ी। अब तो मुझे वो चीज लेनी ही पड़ेगी, क्योंकि मैं लाइट की वजह से अपने खेतों में समय से पानी ही नहीं दे पाता।
सूरज ने वो कील निकालकर अभी अपनी जेब में रखी ही हुई थी कि रोशन वहां आ जाता है।
मैंने सब कुछ देख लिया सूरज, इतनी बड़ी बात तूने अपने भाई से छुपाई। बस यही था तेरा और मेरा खून का रिश्ता।
भाई, छुपाने जैसा कुछ भी नहीं है। बस मेरे ऊपर भगवान की कृपा हुई और मुझे ये कील मिल गई। इस कील को मैं अपने खेत में जहां पर भी लगा दूं, वहीं से एक जादुई ट्यूबवेल निकल आता है और वो कुछ ही मिनटों में इतना पानी फेंक देता है कि सारा खेत भर जाता है।
अच्छा, जरा मुझे भी तो दे, मैं भी अपने खेतों में पानी चला देता हूँ। इस हफ्ते गांव में लाइट नहीं होगी, गर्मी इतनी है कि पौधे झुलस जाएंगे।
हाँ भैया, क्यों नहीं, ये लो ना। काम खत्म होते ही आप मुझे ये दे देना।
हम्म, अरे तू एक बार ये दे तो सही, फिर देखता हूँ तू मुझसे ये कील वापस कैसे लेता है।
रोशन सूरज से कील लेकर अपने खेतों में जाता है और वहां एक कोने में कील को गाड़ देता है। देखते ही देखते एक जादुई ट्यूबवेल वहां पर आ जाता है। लेकिन ये क्या, उस ट्यूबवेल से पानी की जगह छोटे छोटे पत्थर निकल रहे थे जो पूरे खेत में फैलते जा रहे थे। रोशन जल्दी से उस ट्यूबवेल को वहां से निकालने की कोशिश करता है, लेकिन वो टस से मस नहीं होता। उसमें से पत्थर निकले जा रहे थे। वो पत्थरों के आगे कपड़ा लगाता है। पत्थर इतनी तेजी से बाहर आ रहे थे कि वो कपड़े को भी फाड़ देते हैं। रोशन डर जाता है और भागता हुआ वो सूरज के पास जाता है।
हे सूरज, हे सूरज, हे भाई, हे सूरज, चल ना मेरे साथ चल। तूने जो कील दी थी ना, उसकी वजह से मेरे खेतों में हर जगह पत्थर ही पत्थर फैल गए हैं।
ऐसा कैसे हो सकता है भैया? मैं जब उसे लगाता हूँ तो पानी निकलता है। जरूर आपके मन में कोई खोटा विचार आया होगा। सूरज, जल्दी से मेरे खेतों में चलना और उस ट्यूबवेल को वहां से निकाल ले। हाँ, मेरे मन में विचार आया था कि मैं तुझे कील वापस नहीं करूंगा, लेकिन सूरज, ए मेरे भाई, मैं कहता हूँ उस कील को वापस ले ले और मुझे कभी उसकी शक्ल भी मत दिखाना। मेरी सारी फसल खराब हो रही है।
सूरज रोशन वहां जाते हैं। सूरज देखता है कि भाई के पूरे खेतों में छोटे छोटे पत्थर बिखरे पड़े हैं और जब सब जगह पत्थर फैल जाते हैं, ट्यूबवेल कील बन जाती है। सूरज उसे निकाल लेता है।
तेरी जादुई ट्यूबवेल की वजह से मेरी सारी फसल खराब हो गई। अब तुझे भी हर्जाना देना होगा।
भैया, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, ये सब आपके लालच की वजह से हुआ है।
रोशन अपना सर पकड़कर बैठ जाता है। अब सूरज को जब भी पानी की जरूरत होती, वो जादुई ट्यूबवेल की वजह से अपने खेतों में पानी चला लेता। रोशन का हश्र देखकर कोई भी किसान सूरज से वो कील नहीं मांगता।